हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार, welcome back my channel Target Teacher Job. मैं Priyanka स्वागत करती हूँ आप सभी का आपके अपने चैनल टारगेट Teacher Job में। तो दोस्तों, आज हम बीएड प्रवेश परीक्षा से संबंधित 2006 का हिंदी का प्रश्न पत्र हल करेंगे, जिसमें से हम 50 क्वेश्चन सॉल्व कर चुके हैं इसकी अगली वीडियो में, और आज हम करेंगे 51 से लेकर 100 तक। तो दोस्तों, इसमें आप भी अप-, अपनी मार्किंग करिएगा कि कितने आपके क्वेश्चन सही हो रहे हैं और कमेंट करके हमें ज़रूर बताइएगा। तो चलिए देखते हैं 51 नंबर क्वेश्चन। मलिन का विलोम शब्द है ए साफ, बी स्वच्छ, सी मैल रहित और डी है आपका सुथरा। तो दोस्तों 51 का जो सही आंसर आपका होगा वो हो जाएगा वो हो जाएगा आपका स्वच्छ। बी ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। अब हम चलते हैं 52 की तरफ। पर्वत का पर्यायवाची शब्द है ए धरणीधर, बी महीधर, सी शिखारी और डी है मेरु। तो दोस्तों 52 का जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा आपका बी महीधर। 52 का सही आंसर क्या होगा? महीधर। पर्वत का जो पर्यायवाची शब्द है वो है महीधर। अब हम चलते हैं 53 की तरफ। नीरस का विलोम शब्द है ए स्वाद वाला, बी रसीला, सी मीठा और डी है आपका सरस। नीरस का विलोम क्या होगा? नीरस का विलोम होता है सरस। डी ऑप्शन आपका सही है। 54 देखते हैं, जलधि का पर्यायवाची शब्द है ए पद्माकर, बी ताल, सी कासार, डी है आपका सागर। तो 54 का जो सही आंसर आपका हो जाएगा वो हो जाएगा डी, जलधि का पर्यायवाची शब्द है सागर। 55 देखते हैं, खर का पर्यायवाची शब्द है ए मूर्ख, बी कुंठित, सी गधा, डी है आपका रावण। तो दोस्तों यहाँ पर हम देखेंगे 55 का जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा सी गधा। 55 का जो सही आंसर हो वो है सी। अब हम देखते हैं 56, ज्येष्ठ का पर्यायवाची शब्द है ए पूज्य, बी बड़ा, सी आगामी, डी गुरु। तो दोस्तों ज्येष्ठ मतलब होता है बड़ा, यानी कि यहाँ पर बी ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। अब हम देखते हैं फिफ्टी सेवन, अवनत का विलोम शब्द है ए बढ़ना, बी अनंत, सी उन्नत और डी अवनति। तो दोस्तों फिफ्टी सेवन का जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा अवनत का विलोम शब्द होगा उन्नत, सी ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। फिफ्टी एट देखते हैं, अरुण का पर्यायवाची शब्द है ए कुक्कुट, बी प्रातःकाल, सी कमल और डी है आपका सूर्य। तो फिफ्टी एट का जो सही आंसर हो जाएगा अरुण का पर्यायवाची डी सूर्य है। तो दोस्तों यहाँ पर फिफ्टी एट तक हो गया। अब हम देखते हैं नेक्स्ट फिफ्टी नाइन, करुण का विलोम शब्द है ए निष्ठुर, बी निठुर, सी निर्दय, डी है आपका कठोर। तो फिफ्टी नाइन का जो सही आंसर होगा यहाँ पर हम देखेंगे वो हो जाएगा आपका ए करुण का निष्ठुर। अब हम देखते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्सटी, निम्नलिखित में कौन सा खड़ी बोली का क्षेत्र नहीं? A Bijnor, B Aligarh, C Saharanpur, D आपका है मेरठ। तो दोस्तों खड़ी बोली का क्षेत्र नहीं है, बी ऑप्शन अलीगढ़। त्यागपत्र के लेखक हैं A Narendra Sharma, B Yashpal, C Jainendra, C D है आपका इलाचंद जोशी। तो त्यागपत्र के लेखक हैं आपके सी जैनेन्द्र। अब हम चलते हैं सिक्सटी टू की तरफ। बाल्टी शब्द है ए तत्सम, बी तद्भव, सी विदेशज, डी है आपका देशज। तो दोस्तों बाल्टी शब्द क्या है? बाल्टी शब्द आपका है विदेशज। अब हम देखते हैं सिक्सटी थ्री क्वेश्चन नंबर, निम्नलिखित में कौन सी कहानी प्रेमचंद की नहीं है? ए ईदगाह, बी भाई साहब, सी छोटा जादूगर, डी मिस पद्मा। तो सिक्सटी थ्री का जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा आपका डी मिस पद्मा। अब हम देखते हैं सिक्सटी फोर, अन्ना भाव का संधि विच्छेद है। ए अन्ना धन भाव, बी अन्न धन अभाव, सी अन्न धन भाव और डी है अन्न धन अभाव। तो दोस्तों यहाँ पर हम देखें सिक्सटी फोर का जो सही आंसर हो जाएगा वो आपका बी हो जाएगा। अन्न धन अभाव, अन्न धन अभाव बी और डी दोनों में है। इसमें बी ऑप्शन आपका सही है, डी में कुछ और कमियां करनी, अभाव यहाँ पे होना चाहिए तब आपका, इसमें दोनों सेम ही दे दिया है लेकिन इसमें आप बी को सही मान रहे हैं।
अब हम देखते हैं सिक्सटी फाइव, उन्नति का संधि विच्छेद है। दोस्तों यहाँ पर हम देखें ए उत धन्नति, बी उन धन्नति, सी उन उ धन्नति और डी है उन धन्नति। तो दोस्तों उन्नति जो है ये आपका व्यंजन संधि है और हम आपको हिंदी व्याकरण में ये सारे संधि और वर्ण, आपके समास, ये सारे बहुत डिटेल से पढ़ाए हैं। और तो ये सब चीज़ें अगर आपको थोड़ी भी क्लियर नहीं है तो अभी हम डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक दे देंगे और ये सारी चीज़ें आपकी अच्छे से क्लियर हो जाएंगी। जहाँ भी आपको दिक्कत होगी व्यंजन संधि या स्वर संधि में या फिर आपके संधि में या वर्ण में, वर्णमाला, कुछ भी आपको दिक्कत हो तो वो सारी चीज़ें क्लियर होंगी। तो दोस्तों यहाँ पर उत धन नति और ये ता के नीचे हलंत होगा, तो ये इसका जो ऑप्शन सही होगा वो हो जाएगा आपका सिक्सटी फाइव का ए, उत धन नति। यहाँ पर हम देखें दोस्तों, अगर अभी तक आपने हमारे वीडियो को लाइक नहीं किया तो प्लीज़ लाइक कर दीजिए और सब्सक्राइब भी कर लीजिए। यहाँ पर हम देखें सिक्सटी सिक्स है, यद्यपि का संधि विच्छेद है। ए यदि धन अपि, बी यद धन अप, सी यद्या धन पी, डी है यदा धन इपि। तो दोस्तों सिक्सटी सिक्स का जो सही आंसर होगा वो आपका हो जाएगा ए, यदि धन अपि, यद्यपि। अब हम देखते हैं सिक्सटी सेवन, दीनानाथ में आपको कौन सा समास बताना है। ए कर्मधारय समास, बी बहुव्रीहि समास, सी द्विगु समास और डी है आपका द्वंद्व समास। तो दोस्तों यहाँ पे सिक्सटी सेवन का जो सही आंसर होगा वो आपका हो जाएगा बी, दीनानाथ, बहुव्रीहि समास। अब हम देखते हैं सिक्सटी एट, देशांतर। ए कर्मधारय, बी द्विगु, सी द्वंद्व और डी है आपका बहुव्रीहि। तो दोस्तों यहाँ पर सिक्सटी एट जो ऑप्शन आपका सही होगा वो आपका हो जाएगा ए, कर्मधारय समास। अब यहाँ पे सिक्सटी नाइन हम देखें, नौ दो ग्यारह होने का अर्थ है ए लौट जाना, बी भाग जाना, सी गिनती करना और डी आपका जोड़ लगाना। तो दोस्तों यहाँ पर हम सिक्सटी नाइन का जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा आपका बी, नौ दो ग्यारह मतलब होता है भाग जाना। सेवेंटी है हथेली पर सरसों उगाना का अर्थ है ए असंभव कार्य करना, बी शीघ्र प्रतिफल की कामना करना, सी है आपका स्थान परिवर्तन और डी है आपका शक्तिशाली होना। तो सेवेंटी का जो आपका सही आंसर होगा वो हो जाएगा आपका हथेली पर सरसों उगाना मतलब होता है ए, असंभव कार्य करना। अब हम चलते हैं सेवेंटी वन की तरफ। लहू का घूंट पीना का अर्थ है अपमान सहन करना, बी है आपका जीवन भर दुख उठाना, सी थोड़ी वस्तु से संतोष कर लेना, डी है आपका जरा भी क्रोध ना प्रकट करना। तो दोस्तों सेवेंटी वन का सही आंसर क्या होगा? लहू का घूंट पीना का अर्थ होता है अपमान सहन करना। एक तरह से जब व्यक्ति अपमानित होता तो उस समय वो कुछ नहीं बोलता, बिल्कुल चुप है, तो एक तरह से उसे क्या कहेंगे? लहू का घूंट पीना। यहाँ पर हम देखें निर्देश दिया हुआ है, यहाँ पर निर्देश में है निम्नलिखित प्रश्न नंबर 72 से 77 में से एक शब्द की वर्तनी के अनेक रूप प्रस्तुत हैं, शुद्ध वर्तनी का चयन कीजिए। शुद्ध वर्तनी, तो दोस्तों यहाँ पर आपको 72 देखना है। यहाँ पे आप देखेंगे ए में है अनुसरण और बी में है अनुसरण, सी में है अनुसरण और डी है आपका अनुसरण। दोस्तों इसमें जो आपका सही आंसर होगा वो आपका हो जाएगा डी, अनुसरण। दोस्तों सरण स बड़ा सा इसमें होता है और शरण तो बिल्कुल नहीं सही है, तो डी ऑप्शन इसमें आप सही मानेंगे। क्लियर है। अब हम चलते हैं, यहाँ सेवेंटी टू हो गया है, अब हम चलते हैं सेवेंटी थ्री की तरफ। सेवेंटी थ्री क्या है? ए भिखारी, बी भिखारी, सी भिखारी और डी है बी भिकारी। तो दोस्तों इसमें जो सही ऑप्शन आपका तो पता ही चल जाएगा, बी है आपका। सेवेंटी थ्री का क्या होगा? बी भिखारी। यहाँ पे सेवेंटी फोर हम देखिए, कुआं, कुआं, कुआं और कुआ। तो दोस्तों यहाँ पर सेवेंटी फोर में आपको पता ही चल गया होगा कि कौन सा वर्तनी सही है, ये आपका ए वाला सही है। अब हम देखते हैं सेवेंटी फाइव। सेवेंटी फाइव का ए है प्रदर्शनी, बी प्रदर्शनी, सी प्रदर्शनी और डी है प्रदर्शनी। तो दोस्तों इसमें जो सही होगा वो होगा आपका बी ऑप्शन, प्रदर्शनी होता है। दर्शन में प्रा जुड़ता है।
यहाँ पे। अब हम देखते हैं सेवेंटी सिक्स, ए उन्नति, बी उन्नति, और यहाँ पर हम देखेंगे सी उन्नति और डी है उन्नति। तो सेवेंटी सिक्स का आप देखेंगे ए ऑप्शन तो सही है, लेकिन यहाँ पर आप देखेंगे सी ऑप्शन में भी सेम ऐसे ही लिखा है, तो इसमें सी ऑप्शन में कुछ रॉन्ग करके ता पे बड़ी की मात्रा कर देता तो ए ऑप्शन और करेक्ट रहता, लेकिन यहाँ पे सबसे पहले उन्नति ए में आया है तो ए को ही आप सही मानिएगा। अब हम देखते हैं सेवेंटी सेवन यथाई यहाँ पे देखें सेवेंटी सेवन अस्थाई, बी अस्थाई, सी अस्थाई और स्थाई, डी आपका। तो इसमें आपका अस्थाई वर्ड कौन सा सही है चारों ऑप्शन में, ये आपको देखना है। तो इसमें जो सही है बिल्कुल वो है आपका बी ऑप्शन अस्थाई। सेवेंटी एट देखें, हारे का हरिनाम किसकी रचना है? A Jaishankar Prasad, B Maithili Sharan Gupt, C Dinkar और डी है आपका सुमित्रा नंदन पंत। हारे का हरिनाम, तो सेवेंटी एट का क्या सही आंसर होगा? वो हो जाएगा आपका ये दिनकर की, हारे का हरिनाम ये दिनकर की रचना है। अब हम देखें सेवेंटी नाइन, जो पहले कभी ना हुआ हो वाक्यांश के लिए एक शब्द है। तो दोस्तों यहाँ पर हम देखें जो पहले कभी ना हुआ हो, ए ऑप्शन आपका अद्भुत, बी अद्वितीय, सी असंभव, बी डी है यहाँ पे अभूतपूर्व। तो दोस्तों जो पहले कभी ना हुआ हो वो होता है आपका डी अभूतपूर्व। एट्टी रामचरितमानस में कुल कितने कांड हैं? ए पाँच, बी सात, सी नौ और डी आपका ग्यारह। तो दोस्तों एट्टी का जो सही आंसर होगा वो होगा आपका बी। रामचरितमानस में आपके कुल सात कांड हैं। अब हम देखते हैं क्वेश्चन नंबर एट्टी वन, खड़ी बोली का प्रथम महाकाव्य है। A Priyapravas, B Saket, C Kamayani, D Prithviraj Raso. तो दोस्तों एट्टी वन का जो सही आंसर होगा, खड़ी बोली गद्य का जो प्रथम महाकाव्य है वो अयोध्या सिंह उपाध्याय हरिऔध का आपका प्रिय प्रवास।
अब है हमारा 82 मनोरथ का संधि विच्छेद है। ए मनोधन अर्थ, बी मनः धन रथ, सी है आपका मनः धन अर्थ, डी है आपका मने धन ओरथ। तो दोस्तों 82 का आपका सही आंसर क्या होगा? ये हो जाएगा आपका बी, मनः धन रथ, मनोरथ। अब हम चलते हैं दोस्तों, कमेंट करके हमें बताइएगा कि मनः धन रथ मनोरथ कौन सी संधि है, कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अब हम चलते हैं 83 की तरफ। पितृच्छा का संधि विच्छेद है। ए पितृधन इच्छा, बी पितृधन इच्छा, सी पितृधन इच्छा, डी आपका पितरधन इच्छा। तो दोस्तों 83 का जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा आपका ए, पितृधन इच्छा। 84 हम देखें, नवरत्न, ए कर्मधारय, बी बहुव्रीहि, सी है आपका द्वंद्व, डी है आपका द्विगु। तो दोस्तों यहाँ पर हम देखें नवरत्न, आगे संख्यावाचक पद आया है तो ये आपका हो जाएगा डी यानी कि द्विगु। अब हम आते हैं 85 पे, सपरिवार, ए अव्ययी भाव समास, यहाँ पर बी तत्पुरुष, सी द्विगु और डी है आपका बहुव्रीहि। तो दोस्तों 85 का आपका यहाँ पर जो होगा समास वो होगा आपका तत्पुरुष, सपरिवार, परिवार के साथ। अब हम देखते हैं यहाँ, इसके पहले हमने देखा था नौ रत्न, इस बार है नौ ग्रह। 86 में नौ ग्रह, ए द्विगु, बी तत्पुरुष, सी द्वंद्व और डी कर्मधारा। तो दोस्तों ये आपको अब देख के ही पता चल जाना चाहिए ये कौन सा समास है। ये है आपका द्विगु समास, क्योंकि यहाँ पे नौ यानी कि संख्यावाचक शब्द आया है। अब हम देखते हैं 87, अंधे के हाथ बटेर लगना का अर्थ है ये भविष्य की बात जान लेना, शिकार हाथ जाना, सहारा मिल जाना, अप्रत्याशित लाभ होना। तो दोस्तों जैसा कि आप देख रहे हैं अंधे के हाथ बटेर लगना, एक तरह से कुछ अप्रत्याशित सा हो रहा है ना यहाँ पे 87, इसलिए इसका क्या आंसर हो जाएगा डी आर, अप्रत्याशित लाभ होना। अब आपका 87 तक हो चुका है। अब हम देखते हैं 88।
एटी एट है आपका, थाली का बैगन का अर्थ है पक्षपात करने वाला, विभिन्न मतों को मानने वाला, उछल कूद करने वाला और सिद्धांतहीन। तो दोस्तों थाली का वैगन एक तरह से उसका कुछ अपना सिद्धांत नहीं है यहाँ पे कह सकते हैं, या वो इधर से उधर आ जा रहा है, तो एक तरह से ये ये जो ऑप्शन होगा आपका डी सही हो जाएगा। पक्षपात करने वाला गलत, विभिन्न मतों को मानने वाला भी गलत, उछल कूद करने वाला भी गलत। उस यहाँ पे सही जो ऑप्शन है वो है डी, सिद्धांतहीन। तो दोस्तों यहाँ पर देखें हम, निर्देश दिया गया है 89 से 92 तक का, जिसमें आपको वाक्यांश के लिए एक शब्द चयन करना है। तो यहाँ पे आपको देखना है, पहले इसमें है 89 है आपका, अंडे से उत्पन्न होने वाला क्या कहलाएगा। यहाँ पे देखें 89 अंडे से उत्पन्न होने वाला है आपका अंडज, पिंडज, द्विज और स्वे, स्वेदज। तो दोस्तों यहाँ पे हो जाएगा अंडज, अंडे से उत्पन्न होने वाला अंडज। इसके पूर्व जो कभी नहीं हुआ हो। क्वेश्चन नंबर 90, भूतपूर्व, भौतिक, भूतराज और अभूतपूर्व। तो दोस्तों ये अभी भी हमने देखा है। क्वेश्चन नंबर 90 अभूतपूर्व, इसके पहले थोड़ी देर पहले देखा हमने। 91 है, जो देखने में प्रिय लगता हो, ए आकर्षक, बी मनमोहक, सी प्रियदर्शी और डी परलौकिक। तो दोस्तों जो देखने में प्रिय लगता है यहाँ पर वो हो जाएगा आपका प्रियदर्शी। प्रियदर्शी देखने में प्रिय लगता है, मतलब देख, दर्शन का मतलब होता है देखना, और प्रिय देखने में जो प्रिय लगे यानी कि प्रियदर्शी। अब हम देखते हैं 92 जीने की इच्छा। दोस्तों ये बहुत सारे, ये तो बहुत ही बार पूछता है, बहुत ही छोटा सा सेंटेंस है, लेकिन हमेशा जीने की इच्छा पूछ लिया तो इसमें आपका जिज्ञासा भी है, जिगीषा है, जिघांसी है, जिजीविषा है। तो जिजीविषा, जिज्ञासा, जिघांसी, जिगीषा, तो इन चारों ऑप्शन में आपको सही ऑप्शन क्या है चुनना है। ये आपका हो जाएगा जिजीविषा, जीने की इच्छा, जिजीविषा, जीने की इच्छा, जिजीविषा। अब हम चलते हैं 93 की तरफ। तुलसीदास ने अपनी रचना में किसका वर्णन किया है? दोस्तों ये तो आप सबको पता होगा, शिव, कृष्ण, राम, विष्णु। तुलसीदास किसके भक्त हैं? राम जी के। तो ये राम जी की ही रच वर्णन करेंगे।
अब आपका हो जाता है 93 तक हो चुका, 94 निम्नलिखित में किस वाक्य में अकर्मक क्रिया है? ए श्याम भात खाता है, बी ज्योति रोती है, मैंने उसे पुस्तक दी, उसकी कमीज है। अकर्मक की बात हो रही है यहाँ पे, तो यहाँ पे जो आपका सही आंसर होगा 94 का वो हो जाएगा 94 देख रहे हैं आप, श्याम भात खाता है, ज्योति रोती है, मैंने उसे पुस्तक दी, उसकी कमीज है। तो दोस्तों ये हम आपको, आप हमें ये कमेंट करके बताएंगे इसका आंसर, तो फिर हम आपको बाद में बताएंगे कि किस वाक्य में अकर्मक क्रिया है। 94। अब हम देखते हैं 95 हिंदी भाषा में कितने कारक हैं? ए आठ, बी सात, सी दस, डी नौ। 95 का आपका कितने कारक हैं दोस्तों, ये भी आप कमेंट करके बताइएगा। अब हम देखते हैं 96, कमेंट जरूर करिएगा। 96 है, निम्नलिखित में कौन सा संत कवि अनपढ़ नहीं है? A Kabirdas, B Dadu Dayal, C Raidas, D Sundar Das. 96 का आपका सही आंसर होगा डी सुंदरदास अनपढ़ नहीं है। 97 है, कुंद इंदु सन देह उमा रमन करुणा अयन में कौन सा अलंकार है? तो दोस्तों यहाँ पर 97 का जो सही आंसर होगा ऑप्शन है आपका श्लेष, उपमा, अनुप्रास और डी रूपक।
किसका फोन आया था? नहीं उठाई नहीं उठा नहीं।
तो यहाँ पे 97 का जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा आपका बी उपमा। अब हम चलते हैं 98 की तरफ। व्याकरण की दृष्टि से प्रेम शब्द क्या है? ए अव्यय, बी भाववाचक संज्ञा, सी क्रिया और डी विशेषण। प्रेम शब्द क्या है
बाबू
दोस्तों? प्रेम एक भाववाचक संज्ञा है जिसको हम अपने इमोशंस के माध्यम से बताते हैं या इमोशन के द्वारा ये एक तरह से फीलिंग है।
नहीं आ रहा है।
अब हम देखते हैं 99 हिंदी वर्णमाला में स्वरों की संख्या कितनी है? ए ग्यारह, बी बारह, सी तेरह और डी आपका चौदह।
तो दोस्तों यहाँ पर ये अगर आपको कहीं भी कोई भी डाउट होगा तो आप हिंदी व्याकरण की वीडियोस देख लीजिएगा, आपका सारा क्लियर हो जाएगा।
वेलनेस सेंटर है। क्या करना है?
अब है आपका हंड्रेड क्वेश्चन नंबर, व्याकरण की दृष्टि सौंदर्य क्या है? ए संज्ञा, बी विशेषण, सी सर्वनाम, डी क्रिया विशेषण। तो दोस्तों व्याकरण की दृष्टि से सौंदर्य क्या है? संज्ञा है। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो एक लाइक करिएगा, अपने दोस्तों के साथ शेयर करिएगा और अगर चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। इसी तरह से हम आपके लिए डेली नए नए प्रैक्टिस सेट लेके आते रहेंगे और आप अपनी मेहनत जारी रखिए, हमेशा खुश रहने की कोशिश करिए, अपना ध्यान रखिए, अपनों का ध्यान रखिए। दोस्तों जैसा कि आप जानते हैं कि कोविड नाइन्टीन जो बहुत ही ज़्यादा एक तरह से कह सकते हैं पूरे विश्व में तबाही मचा के रखा है, तो हमें इससे अपने आप को सुरक्षित रखना है। तो इसलिए हमेशा खुद को, अपनों को आप जहाँ तक हो सके सुरक्षित रखने की कोशिश करिए। इसका बस एक ही बचाव है। तो दोस्तों हमसे जुड़ने के लिए थैंक यू सो मच. जय हिंद।